गुना के गोपाल पुरा इस्थे दसेरा मैदान पर मार्च मैने में एक विशाल मेला सिरू होने बाला था जो निश्चित रूप से गुना के नगरबासियों के लिए मन्रुरंजन का एक परमुक केंदर बनता लेकिन अचारनक लोगडाउन के कारण इस्थिती बिगड़ इसके संचालकों को इससे भारी नुक्सान उठाना पड़ा है और नागरिक भी मन्रुरंजन से बंचित हुए हैं सिटी चैनल की टीम ने ये सब जानने की कोशिश की किस तरह से ये बात प्रभावित हुई है और यो तमाम लोग इस मुद्दे से जुड़े हुए हैं वो कि इस तरह से बेचैन हैं उना के इत्यास में पहली बार मेला मीना बजार दसरह मैधान में लगा था लेकिन इस बार कोरणा ने ऐसा माहुल पेदा किया कि मेला सिर्फ एक दिन के लिए चालू हुपाया फिर चालू ही ने ने ओपाया 15 मार्च से लगने वाले मेलाइ में आज ह हम खड़े हैं 20 माई को एक भी दिन मिला चालू नहीं हुआ एक दिन थोड़ा बद हुआ था उसके बाद सोचल डिस्टेंग्सिंग के चलते मिला बंद है और मेले के अंदर रहने वाले लोगों से हम बात करते हैं कितना नुकसान है क्या नुकसान है अपनाम नाय चाहूंगा है को कि हम लोग एक नई चीज लेका है थे इस सहर के लिए और हमने काफी अच्य प्रयास करके अच्छा लगाया है वह आप देखी रहे हो Pak तो इसमें लाक रुपय का नुकसान होगे और एक विजली मेला से जने म पास लेवर है, दुकानदार है, लाइट वाले हैं, टेंट वाले हैं, सभी बर्क के लोग जुड़ते हैं, सभी का नुक्सान हुआ है, खासकर कंपनी के लोगे स्टाफ है, बाहर का लोगों के स्टाफ है, गरी भी स्टाफ है, बहुत जादी नुक्सान हो गया, अब क्या कर स लाग और रुपे के हिसाफ से नुकसान हुआ है यह बेला कम से कम अपना यहां दो महीने चलना था जो कि नहीं चल पाया किसी कारण बसको उसके करोना करण नहीं चल पाया और आगया अभी बरसात आजाएगी तो पॉसिबल नहीं है अब आगे जो पूरा आपकी वेवस्ता है बापस जाने की तो यह बरसात आजाएगी अभी अभी इतनी जल्दी सोचल डिस्टैंसिंग के वैसे अभी मेले में इतनी जल्दी पर्मिसन मिलनी पाएगी और बाकि अगर हम सरकार चाहे तो हम जो सरकार की नियम हम उनका नियमों क मुश्चीज के लिए भी जाजी है कोई परसानी नहीं हम लोगों को खाह मैं परस्के नजासर बें हरा है